Hello everyone, welcome back to my channel with other new recipe. आज की रेसिपी फ्रेंड्स बहुत ही जुगाड़ू, टेस्टी, झन्नाटेदार, स्वादिष्ट और चटपटी है। एक बार जो इसे बना लिया वो ज़रूर इसको हफ्ते में एक बार बनाना चाहेगा। इसका स्वाद इतना बढ़िया होता है कि सब कोई इसको खाना पसंद करेगा फ्रेंड्स, और बहुत ही ईजिली कम से कम सामान और टाइम में बनके तैयार हो जाएगा। तो चलिए मैं भी बनाना शुरू कर लेती हूँ, जिसके लिए पहले मैंने आलू को छील लिया है। दो से तीन आलू मैंने बॉईल कर लिया था और अब इनको छील करके साफ़ भी कर लिया है। तो अभी इनको साइड में रख लेती हूँ और एक बाउल में ले ले रही हूँ। इसमें डाल रही हूँ मैं लगभग एक कप मट्ठा और ये डेढ़ कप पानी। मेरे पास ताज़े मट्ठे थे तो मैं इसी से बनाऊंगी मज़ेदार सी रेसिपी। आपके पास दही हो फ्रेंड्स तो दही भी अच्छे से पतला सा फेंट करके पानी मिक्स करके ले सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू कर लेते हैं। गैस को मैंने ऑन किया, इस पे रखूँगी कढ़ाई को गर्म होने के लिए और इसमें डालूंगी दो से तीन चम्मच तेल। तेल जब गर्म हो जाएगा तो एक चम्मच डालेंगे जीरा, इसी के साथ थोड़ी सी हरी कटी मिर्च और थोड़ी सी हींग। इनको हल्का सा भुन जाने देंगे। तब हम इसमें कुछ बेसिक मसाले डालेंगे जो हमारे किचन में अवेलेबल होते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे डाला है एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, इसी के साथ आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच मैं डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्ची। इससे बढ़िया सा कलर आ जाता है हमारी रेसिपी में, बहुत ही अच्छी दिखती है, खाने में तो टेस्टी बनेगी ही। थोड़ा सा इनको भुनने के बाद जो आलू बॉईल करके लिए थे हम उसको मैश करते हुए इसमें मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स, जब आपको कुछ भी समझ में ना आए या फिर कोई सब्जी मौके पे अवेलेबल ना हो बनाने के लिए, तो आप फटाक से आलू हैं तो आलू लीजिए उबाल करके, थोड़ी सी दही या फिर मट्ठे हैं आपके पास तो उसी से ये मज़ेदार सी सब्जी तैयार कर लीजिए। तो अभी मैंने आलू डालने के बाद तुरंत ये मट्ठे भी डाल दिए हैं और अब कुछ भी नहीं करना है, बस मीडियम लो फ्लेम पे इनको चलाते हुए पकने देना है अच्छे से। जैसे जैसे ये पकेंगे इनमें बढ़िया सा कलर आता जाएगा और बढ़िया सा टेक्सचर भी आता जाएगा फ्रेंड्स। तो बहुत ही बढ़िया से इनमें उबाल आना शुरू हो गया है। अब लगभग चार से पाँच मिनट हो गए हैं इनको पकते हुए। तो इसमें जब उबाल आ जाएगा फ्रेंड्स तब हम नमक मिला लेंगे स्वाद के लिए। मैंने यहाँ पे एक चम्मच के लगभग नमक मिला लिया है, स्वाद के अनुसार ही नमक मिलाना है और इनको पकने देना है। इसी बीच हम थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर भी मिला लेंगे। मैंने आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर मिलाया और फिर से इनमें बढ़िया सा उबाल आने के लिए पकने दिया है। धीरे धीरे पकेंगे ये तो गाढ़े भी हो जाएंगे। तो अब ये लास्ट स्टेज पे है, लगभग पाँच से सात मिनट हो गए हैं पकते हुए। मैंने इसमें डाला कसूरी मेथी थोड़ी सी और हरी कटी हुई धनिया पत्ती।
आप देख सकते हैं पहले से इनमें थोड़ा सा थिकनेस आ गया है और बढ़िया सी चटपटी सी हमारी खट्टी तीखी चटपटी फ्लेवर वाली आलू मट्ठे वाली सब्जी बनके तैयार है फ्रेंड्स। टोटल इनको पकने में 10 से 15 मिनट लग गए हैं और अब ये पूरी तरीके से पक के तैयार है खाने के लिए। अब हम यहाँ पे गैस को बंद कर देंगे फ्रेंड्स, क्योंकि ये बढ़िया से पक गए हैं, बढ़िया सा कलर आ गया है और टेक्सचर भी आ गया है। तो लीजिए, बहुत ही आसानी से हमारी आलू मट्ठे की सब्जी बन गई है। अब हम इनको खाने के लिए सर्व कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ फ्रेंड्स, मैंने बाउल में इसको ट्रांसफ़र कर लिया है। तो ऊपर से इसके ये दिख रहा होगा, जैसे लग रहा है कि बहुत सारे ऑयल आ गए हैं, बहुत सारा तेल आ गया है, लेकिन ये तेल नहीं है फ्रेंड्स। मैंने मट्ठे का यूज़ किया तो मट्ठे में ऑलरेडी हल्का फुल्का घी का होता है मात्रा, तो वो वही घी है जो मेल्ट होके तेल के जैसे दिख रहा है। मैंने तो बस दो तीन चम्मच ही तेल डाले थे। और अब मैं इनको खाने के लिए प्लेट में लगा लेती हूँ। तो बस टेस्टी सी हमारी आलू मट्ठे की सब्जी है। और इसको हम चाहें तो पूड़ी, पराठा, रोटी किसी भी चीज़ के साथ खाएं, सर्व करें फ्रेंड्स। मैंने यहाँ पे फ्राई राइस लिया है मटर वाला, और इसी के साथ मैं लूँगी रोटी। तो मैं यहाँ इसको रोटी के साथ खा के एंजॉय करूँगी, राइस के साथ खा के एंजॉय करूँगी। आप चाहें तो फ्रेंड्स पूड़ी, पराठा किसी भी चीज़ के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये, बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। तो आपने देखा कितना आसान है ये आलू और मट्ठे वाली सब्जी बनाना। तो आप भी इसी प्रकार से बनाइए, खाइए और एंजॉय करिए। ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है देखने में भी, कलर और टेक्सचर सब कुछ परफेक्ट है। तो मैं अब इसको खा करके टेस्ट कर लेती हूँ कि कैसा बना है। देखने में तो बहुत ही परफेक्ट लग रहा है। तो मैंने इसको टेस्ट किया फ्रेंड्स, और ये बहुत ही टेस्टी बना है। तीखा, चटपटा, खट्टा सा फ्लेवर है। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें फ्रेंड्स। Bye bye.